Hello, this is Diljit, welcome all of you to Friends Computer Bhadson. अब हम करेंगे Transmission Meadium. क्या होता है Transmission Meadium? पहले ट्रांसमिशन समझते हैं क्या होता है। देखो, ट्रांसमिशन मीन्स कोई चीज़ एक जगह से दूसरी जगह भेजनी। मीडियम मीन्स माध्यम, किसके द्वारा कैसे जाएगी वो एक जगह से दूसरी जगह। कंप्यूटर नेटवर्क में कैसे यूज़ होता है इसका? मान लो एक कंप्यूटर ने दूसरे कंप्यूटर को डाटा भेजना है, तो जिसके द्वारा वो कंप्यूटर भेजेगा डाटा दूसरे कंप्यूटर को, वो थ्रू वायर भी हो सकता है, हो सकता है वो केबल से जुड़े हों आपस में, वायर के थ्रू भेज सकता है डाटा। हो सकता है वो वाईफाई से जुड़े हों तो वाईफाई के द्वारा भेज सकता है, इंफ्रारेड के द्वारा भी भेज सकता है, और भी बहुत सारे माध्यम हैं डाटा को एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए, वो सभी हम इसमें पढ़ेंगे। वो है कौन कौन से? देखो, दो तरह की कैटेगरी में हमने इनको बांटा हुआ है। एक तो गाइडेड मीडिया मीन्स जो वायर वाला है, जो वायर्ड मीडिया है, और एक अनगाइडेड मीडिया जो वायरलेस मीडिया है। अब गाइडेड मीडिया में कौन कौन सी केबल आ गई हैं? फाइबर ऑप्टिक केबल आ गई, ट्विस्टेड पेयर केबल है, कोएक्सियल केबल है। और वायरलेस में क्या क्या है? माइक्रोवेव है, रेडियो वेव है, इंफ्रारेड वेव है। इन सभी के बारे में हम समझेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम अब हमारे गाइडेड मीडिया से, वायर्ड मीडिया से। इसमें सबसे पहला कौन सा है? कोएक्सियल केबल। ये भी पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। Among the medium for network communication you have. अगर हम कम्युनिके नेटवर्क कम्युनिकेशन की बात करें, इसमें हमें कौन कौन से माध्यम मिलते हैं वो ये ये सारे बताए हुए हैं। तो सबसे पहले है हमारा कोएक्सियल केबल। देख लेते हैं ये होती कैसे है। वैसे देखो यहाँ पे भी इसकी पिक्चर है, बट मैं आपको थोड़ा और अच्छी तरह से दिखाता हूँ। ये देखो, ये कोएक्सियल केबल है जो हमारे टीवी के बैक साइड पे लगी होती है। डिश से जो टीवी की तरफ केबल आती है, हमारे घरों में जो टीवी चैनल्स की केबल आती हैं वो कोएक्सियल केबल ही होती हैं। देख लो कैसी होती है। इसमें जो सबसे अंदर वाला पार्ट होता है ये कॉपर वायर होती है, उसके ऊपर इंसुलेशन होता है, प्लास्टिक जैसा होता है ये, और उसके ऊपर कॉपर मैश होती है, कॉपर की ही होती है ये, और सबसे ऊपर आउटसाइड इंसुलेशन, ये भी एक प्लास्टिक की तरह ही होता है। तो ये हमारी कोएक्सियल केबल होती है। ये इसका नॉर्मली कनेक्टर होता है, और, और भी कई तरह के कनेक्टर होते हैं। ये मेनली हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, टीवी के बैक साइड पे हम लगाते हैं इसको, या फिर सेट टॉप बॉक्स में लगाते हैं इसको। ज़्यादातर सेट टॉप बॉक्स के बैक साइड लगता है ये। अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। Coaxial cable, it is an electrical cable. ये एक इलेक्ट्रिकल केबल है, मींस इसमें इलेक्ट्रॉन फ्लो कर सकते हैं, इसमें करंट फ्लो होता है। बाय एन इंसुलेटिंग लेयर, इसके ऊपर इंसुलेटिंग लेयर भी होती है। कंडक्टर मेड अप, जो इसका जो कंडक्टर है, जो अंदर का पार्ट है वो कॉपर से बना होता है। ऑफ फ्लेक्सिबल मटेरियल, जो कॉपर है वो एक तरह का फ्लेक्सिबल मटेरियल है। The insulating layer is also covered by a conductive layer. जो इंसुलेटिंग लेयर है, जो ये प्लास्टिक जैसी लेयर होती है, इसके ऊपर भी एक और लेयर होती है, कंडक्टिव लेयर कह सकते हो आप इसको, ये भी कॉपर की होती है, made up of copper wire, ये भी कॉपर वायर की बनी होती है। And covered on the outside with a thin insulating layer.
और इसके ऊपर भी एक पतला सा प्लास्टिक जैसा लेयर होती है, इसको भी हम इंसुलेटिंग लेयर बोलेंगे। तो ऐसी हमारी कोएक्सियल केबल होती है। Coaxial cable was invented by English engineer and mathematician Oliver in 1880। Oliver नाम का एक इंग्लिश इंजीनियर था जो मैथमेटिशियन भी था, उसने 1880 को, 1880 को इसकी इन्वेंशन की थी, इसको बनाया था, उसने इसकी खोज की थी। नेक्स्ट है ट्विस्टेड पेयर केबल। ये देख लो कैसी होती है। ये आर जे फोर्टी फाइव कनेक्टर लगता है जो हमारे कंप्यूटर के बैक साइड पे लगता है। नॉर्मली इंटरनेट के लिए हम ज़्यादातर यही यूज़ करते हैं। और अगर इस केबल को हम खोल के देखें तो अंदर से ये ऐसे इसके फोर पेयर होते हैं, ये दो दो केबलें होती हैं अलग अलग कलर की, ऐसे फोर पेयर होते हैं, टोटल एट केबल्स होती हैं। और इन केबल के आगे ये आर जे फोर्टी फाइव कनेक्टर लगता है और ये फिर आर जे फोर्टी फाइव जहाँ तो स्विच में लगेगा, ये देखो यहाँ पे ये बने हुए हैं कनेक्टर, जहाँ तो यहाँ पे लगा, नहीं फिर हमारे कंप्यूटर के बैक साइड पे आर जे फोर्टी फाइव कनेक्टर होता है उसमें लगता है। लैन पोर्ट भी बोलते हैं उसको। इसके बारे में पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। Twisted pair cable is a commonly used medium for networking. ये मैंने बताई आपको, कॉमनली आमतौर पे यही यूज़ करते हैं हम अभी तक। It is a type of wiring, ये इस किस्म की वायर है इन विच टू कंडक्टर, जिसमें दो कंडक्टर होते हैं ऑफ सिंगल सर्किट, एक सर्किट के अंदर आर ट्विस्टेड टुगेदर, जो आपस में घूमे होते हैं, एक दूसरे के ऊपर मुड़े होते हैं, ट्विस्टेड होते हैं, जैसे मैंने अभी दिखाया आपको। ये देखो, ये ये सारे आपस में एक दूसरे के ऊपर मुड़े होते हैं। ये मुड़े हुए क्यों होते हैं? The twisted pair cancel out the electromagnetic interference. ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं वो ताकि इस पे नुकसान ना कर पाएँ, इसके अंदर कुछ चेंज ना कर पाएँ इसके जो डाटा है उसके अंदर, इसलिए ये ट्विस्टेड होते हैं। जब ट्विस्टेड होते हैं तो वो कम असर होता है उसका, जो बाहरली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो आती हैं उस, उसका फिर ज़्यादा असर नहीं होता इस पर। इट इज़ अ थिन, ये पतली होती है, फ्लेक्सिबल होती है, मतलब मोड़ सकते हैं इसको। It is easy to use, ये इस्तेमाल करने में आसान होती है, एंड चीप इन कॉस्ट, और सस्ती पड़ती है ये। नेक्स्ट है हमारी ऑप्टिकल फाइबर केबल। आजकल ये यूज़ होने लग गई है। सबसे फास्टेस्ट अगर कोई स्पीड देता है तो यही केबल है। ये देखो, ये ऐसा इसका कनेक्टर होता है, ये केबल है, इसके अंदर ऐसे बारीक बारीक सी पाइप जैसी होती हैं जिनमें लाइट से डाटा ट्रांसमिट होता है। आपने शायद देखा होगा जब ये वायर बिछाई गई थी सड़कों पे तो ऐसे बड़े-बड़े पाइप से थे, इसके अंदर बहुत सारी फाइबर ऑप्टिकल केबल थी। और जब इन केबल को हम घर पे जहाँ किसी ऑफिस में लगाते हैं तो ऐसे लगते हैं ये सारे कनेक्टर अंदर। और इसको कनेक्ट करने के लिए नॉर्मल कनेक्टर या नॉर्मल ज्वाइंटर नहीं चाहिए होता, काफ़ी महंगी मशीन होती है जो इस केबल को ज्वाइंट करती है। पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। An optical fibre cable is a cable containing one or more optical fibres. ये एक ऐसी केबल होती है जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिकल फाइबर्स होते हैं जिनके थ्रू हम डाटा ट्रांसमिट करते हैं। The optical fibre are coated with plastic layer. जो ऑप्टिकल फाइबर होते हैं वो प्लास्टिक लेयर से ढके होते हैं। ऑप्टिकल फाइबर मीन्स एक बहुत ही बारीक सी कांच के जैसी पाइप सी होती है, उसके ऊपर प्लास्टिक लेयर होती है। It consist of a core, इसके अंदर एक कोर होती है, and a cladding layer selected for total reflection. और एक क्लैडिंग लेयर होती है जो रिफ्लेक्शन का काम करती है। They are used for long distance communication. ये अगर हमने डाटा को बहुत दूर तक भेजना है उसमें यूज़ होती है। एक कंट्री से दूसरी कंट्री में अगर डाटा भेजते हैं तो ये फाइबर ऑप्टिकल ही बिछाई हुई है। समुद्रों के नीचे भी फाइबर ऑप्टिकल ही बिछाई हुई है। और for high speed data connection between different parts of a building. अगर एक बिल्डिंग से हमने हाई स्पीड से डाटा दूसरी बिल्डिंग तक लेके जाना है या उसी बिल्डिंग के दूसरे पार्ट तक लेके जाना है तो फाइबर ऑप्टिकल केबल सबसे फास्ट है। अब हम बात करते हैं अनगाइडेड मीडिया की, मींस वायरलेस मीडिया की। जो भी हम डाटा वायरलेस ट्रांसमिट करते हैं, बिना वायर के ट्रांसमिट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, वो सारा डाटा चाहे जैसा मर्जी हो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के द्वारा होता है। और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव अलग अलग तरह की होती हैं। इंफ्रारेड भी इसी की टाइप है, माइक्रोवेव भी इसी की टाइप है, रेडियो वेव भी इसी की टाइप है, और भी बहुत सारे अलग अलग जगह पे यूज़ होता है। ब्लूटूथ हो गया, वाईफाई हो गया, एक्सरे हो गया, और भी बहुत सारी वेव हैं जो इसी का पार्ट है। हमें जो आसपास नजर आता है ये भी उस वेव की वजह से ही है, उस रोशनी की वजह से ही है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की जो फ्रीक्वेंसी है और उसका जो साइज है उसके अकॉर्डिंग इसको अलग अलग नाम दिए हुए हैं, अलग अलग पार्ट्स में इसको डिवाइड किया हुआ है। तो हमारे जो काम किए हैं वो इंफ्रारेड, माइक्रोवेव और रेडियो वेव, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो बुक पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। इंफ्रारेड रेडिएशन, देखो इंफ्रारेड रेडिएशन की बात की है यहाँ पे। Infrared radiation is not visible. जो इंफ्रारेड रेडिएशन होता है वो हम नॉर्मली नहीं देख सकते। Human can sense it as heat. तो जो हम लोग हैं उसको एज ए हीट सेंस कर सकते हैं। The light you see with your eyes is very small portion of what is called the electromagnetic spectrum. जो रोशनी हमें दिखाई देती है, जो आसपास लाइट हमें दिखाई देती है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का एक छोटा सा पार्ट है। Infrared waves are of lower energy, इनकी जो एनर्जी होती है वो लोअर होती है, काफी कम होती है, एंड लेस हार्मफुल, ये नुकसान भी हमें कम पहुंचाती है। These are used for security and military purpose. ये सिक्योरिटी एंड मिलिट्री पर्पज के लिए यूज होती है जो इंफ्रारेड है। सिक्योरिटी और मिलिट्री पर्पज के लिए कैसे यूज होती है, इसमें ना अलग अलग कलर दिखते हैं, वो अलग अलग डिवाइस से देख सकते हैं हम हम नॉर्मल आंखों से नहीं देख सकते। तो मिलिट्री के पास ऐसी डिवाइस होती हैं जो अंधेरे में भी इंफ्रारेड लाइट होती है उसको देख सकती हैं, वो उन किरणों को देख सकते हैं, उस वजह से वो लोगों को पहचान सकते हैं भी यहाँ पे कोई है, ऐसे वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करती हैं हमें। मतलब अंधेरे में भी उनको पता चल जाता है भी कोई आ रहा है जहाँ नहीं है, वहाँ पे कुछ है या नहीं है। इंफ्रारेड का यूज़ आपने घरों में रिमोट में करते हैं हम, जब हम रिमोट से टीवी के चैनल चेंज करते हैं वो इंफ्रारेड के नहीं यूज़ होती हैं वहाँ पे। और माइक्रोवेव हमारे घरों में हम कई बार खाना माइक्रोवेव में बनाते हैं तो वहाँ पे माइक्रोवेव किरणें यूज़ होती हैं, और डाटा ट्रांसमिट में भी होती हैं ये यूज़। रेडियो वेव, जैसे अभी रेडियो हम सुनते हैं वो सारा रेडियो वेव के ज़रिए ही ट्रांसमिट होता है एक जगह से दूसरी जगह। जो सॉन्ग वगैरह हम सुनते हैं वो रेडियो वेव के कारण ही हमें सुनाई देते हैं। इंफ्रारेड की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, रेडियो वेव की फ्रीक्वेंसी कम होती है, बट इसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है, इसकी स्ट्रेंथ कम होती है। तो अगर हमने दूर डाटा भेजना तो रेडियो वेव का यूज़ करते हैं, अगर नज़दीक भेजना तो इंफ्रारेड का भी यूज़ करते हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। एक बात कहनी थी, मैं इन videos के माध्यम से आप सभी को इसलिए कंप्यूटर सिखा रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है इसमें मुझे भी बेनिफिट है, आपको भी है, गूगल को, हम सभी को है। और अगर आप नीचे लाइक सब्सक्राइब करोगे, सेम हम सभी को बेनिफिट है। कैसे, नीचे कमेंट कर पूछ सकते हो। वैसे समझदार को इशारा काफ़ी है। मेरी और videos के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक कर देख सकते हो। ओके जी, वीडियो पूरी देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.